नमस्कार दोस्तों PathFinder online special classes में आपका स्वागत है। मैं दिवाकर गुप्ता आपके सामने फिर प्रस्तुत कर रहा हूँ विलोम एवं विपरीतार्थक शब्द में पार्ट टू। कल मैंने विलोम शब्द का पहला सीरीज अपलोड किया था, जिसमें मैंने इंट्रोडक्टरी बताया था कि विलोम शब्द किस प्रकार से उनकी रचना होती है और उपसर्ग को जोड़ के, प्रत्यय को जोड़कर किस किस प्रकार से विलोम शब्द को विलोम शब्द बनाया जा सकता है। फिर उसमें ये भी एक महत्वपूर्ण बिंदु होता है कि विलोम शब्द हमेशा समजातीय होना चाहिए। जिस भाषा शैली में जिस प्रकार से आपसे शब्द पूछा गया है उसी का ठीक उल्टा या विलोम शब्द आपको बताना, उसी उसी शैली में, उसी उसी जाति में। मान लीजिए लिंग के क्रम में पूछा गया तो आपको लिंग के क्रम में विलोम शब्द बताना है। तो साथ में हम लोगों ने दो दो ढाई सौ उदाहरण भी शब्दों के देखे थे, किस प्रकार से जो है विलोम शब्द की रचना की जाती है। तो आज के लेक्चर में हम उसको और विस्तार देंगे कि उपसर्ग में आ और अनुपसर्ग द्वारा कैसे विलोम शब्दों की रचना होती है, लिंग परिवर्तन द्वारा कैसे किया जा सकता है, और कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो एक साथ बोले जाते हैं, युग में बोले जाते हैं, वो एक दूसरे के विपरीतार्थक प्रयोग होते हैं, तो किस प्रकार से उसमें इस प्र, किस प्रकार से उसमें विपरीत आर्थक शब्द बनाए जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज जो है हम पहली शुरुआत करते हैं आ और अन प्रत्यय द्वारा निर्मित जो होते हैं उनके बारे में जानते हैं। आसान है, बस आपको समझना होगा कि किस तरह से इसका प्रयोग होता है। जैसे पहला आपके सामने उदाहरण है अर्थ, तो अर्थ में अन उपसर्ग लग गया, अन उपसर्ग लग गया तो ये शब्द हो गया अनर्थ, यानी अर्थ का अनर्थ हो गया, उल्ट इसका विलोम शब्द बन गया। इसी प्रकार अतिवृष्टि का अनावृष्टि, यहाँ पर केवल आ उपसर्ग लग गया। अंत का अनंत, अभ्यास का अनभ्यास, यहाँ पर भी अन लग गया। आदि का अनादि, सभी में अन प्रत्यय उपसर्ग लगता जा रहा है। आख्यात का अनाख्यात, आगमन का अनागमन। आप लोग जब हिंदी की मतलब उसमें बैठा करिए यूट्यूब पे देखने के लिए, तो हमेशा पेन जरूर रखा करिए और जो शब्द आपको टफ लगे उसको तुरंत आप नोट करते हुए चला करिए। पाउस कर लिया करिए वीडियो को, उसको आप अपने हिसाब से आगे पीछे करके आप देख के नोट कर सकते हैं, क्योंकि समीक्षा अधिकारी में जितना आसान अगर आप में से कोई पहली बार देने जा रहा है समीक्षा अधिकारी का पेपर। तो ये समझ लीजिए कि जितना हम सोचते हैं वैसा पेपर बिल्कुल नहीं होता है उसका। उसका हिंदी का पोर्शन बहुत ही टफ होता है और ऐसे ऐसे शब्द भी ढूंढ के पूछे जाते हैं जो किसी भी किताब में नहीं मिलते हैं। इसलिए हिंदी के जो साठ नंबर हैं, इसमें से आपको अगर पैंतालीस के ऊपर स्कोर करना है, जो कि सिलेक्शन के लिए अति आवश्यक है तो आपको हिंदी पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। जहाँ भी जिन स्रोतों से आप पढ़ सकते हैं, सबसे पढ़िए। बस हाँ वो ऑथेंटिक स्रोत हों तो और नोट्स ज़रूर बनाते चलिए। लिखने में थोड़ा समय ज़रूर लगता है, लेकिन एक बार लिखने से क्या होता है कि आपको एक तो वर्तनी शुद्ध का ज्ञान होता है कि मतलब हम जो लिख रहे हैं शब्द, वो सही है कि गलत है। क्योंकि अभी आगे के सेगमेंट में जब मैं विलोम ख़त्म करूँगा, उसके बाद जो है वर्तनी और वाक्य शुद्धि पे आऊँगा, जो बहुत ही लंबा चलेगा, कम से कम दस पंद्रह वीडियो में उसको लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि उसके क्वेश्चन बहुत ही टफ होते हैं तो लिखने की आदत बहुत ज़रूरी है। तो नोट्स आप बनाते रहिए। ज़रूरी नहीं कि जितने शब्द मैं बता रहा हूँ सब आप नोट करिए। जो आपको इसमें से नहीं पता हो या जो आपको टफ लगते हो, जो बाद में भूल जाएँ, वो ज़रूर नोट करिए। इसी प्रकार से आत्मा में अन प्रत्यय लग गया, अना, अनात्मा, आश्रित का अनाश्रित, आदर का अनादर, आतुर का अनातुर, आरूढ़ अनारूढ़। आरूढ़ आप समझ रहे होंगे कि कहीं पर बैठना, यानी जैसे कहते हैं सत्ता पर आरूढ़ हो गए, सत्तारूढ़ हो गए। अनारूढ़ मतलब वहाँ से उतरना। आस्था का अनास्था, आसक्त का अनासक्त, आवश्यक का अनावश्यक। ऐसा नहीं है कि इन इन शब्दों के और विपरीतार्थक शब्द नहीं होते हैं होते हैं, लेकिन जो उपसर्ग द्वारा निर्मित प्रत्यय होते हैं, मतलब बिल्कुल सजाती होते हैं, बोलने में एक जैसे होते हैं, इसलिए इनको बेस्ट माना जाता है। इसके अलावा भी अगर ये शब्द नहीं है, उसके अलावा कोई ऑप्शन में और है, तो वो भी जो है सही होगा। उदांत का अनुदांत, उपयुक्त का अनुपयुक्त, उपमेय का अनुपमेय, उपस्थित अनुपस्थित, उर्वर अनुर्वर, उपार्जित अनुपार्जित, उपजाऊ अनुपजाऊ, उपयोग अनुपयोग। यहाँ सभी में अनुपसर्ग जोड़ा जा रहा है आगे, शब्द के आगे। उपादेयता में अन जुड़ गया तो अनुपादेयता, उचित में अन जुड़ गया तो अनुचित, यानी वो हट गया तो अनुचित हो गया ये। उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण, उत्तेजित अनुत्तेजित, उत्पादक अनुत्पादक, उच्छ्वास अनुच्छ्वास, उपमेय अनुपमेय, एक का अनेक। फिर आवृत्त का अनावृत्त, आवरण का अनावरण, आहार अनाहार, आछूत अनाछूत, आभूषित अनाभूषित, आक्रामक अनाक्रामक, औपचारिकता अनौपचारिकता, औचित्य अनौचित्य, इच्छा अनिच्छा। ये उपसर्ग से अगर आप याद रखेंगे अन अन वाले तो आपका जो है कभी गलत नहीं होगा। हमेशा पहला ऑप्शन हम आप वो देखिए जो बिल्कुल शब्द से मेल जोल खाता हो और उसमें उपसर्ग या प्रत्यय का इस्तेमाल किया गया हो। उपसर्ग लगाकर ज़्यादातर विलोम शब्दों की रचना होती है। इष्ट अनिष्ट, ईश्वर अनीश्वर, ईस अनीस, उपकार अपकार, उदार अनुदार, उत्साह अनुत्साह, ऐच्छिक अनैच्छिक, ऐश्वर्य अनैश्वर्य, कल्याण का अकल्याण, कथनीय अकथनीय, कंटक अकंटक। अब देखिए यहाँ पर जो है इसमें सभी में आ उपसर्ग लग रहा है, सभी में केवल आ लग रहा है, अन वाले यहाँ तक खत्म हो गए हैं। तो फिर काट्य अकाट्य, कर कर्मण्य अकर्मण्य, केवल आ लग जाने से उसका जो है शब्द जो है विपरीत हो जा रहा है। कलंक अकलंक, कल्पनीय अकल्पनीय, क्रूर अक्रूर, कर्मठ अकर्मठ, कृपा अकृपा, काल या सुकाल का अकाल, क्रम अक्रम, कुलीन अकुलीन, खाद्य का अखाद्य जो खाने योग्य ना हो। फिर ग्राह्य का अग्राह्य, ग्राह्य मतलब ग्रहण करने योग्य, अग्राह्य मतलब जो ग्रहण ना किया जा सके। गोचर अगोचर, गीत अगीत, गत अगत, घोष अघोष, चेतन अचेतन, चर अचर, चल अचल, चिर अचिर, चाह अनचाह, जय अजय, जेय अजेय, जेय मतलब जिसको जीता जा सके, अजेय जिसको जीता ना जा सके। तुकांत अतुकांत, देखा अनदेखा, दृश्य का अदृश्य, दृष्ट का अदृष्ट, देय का अदेय, पदस्थ का अपदस्थ, परिमित का अपरिमित, पौरुषेय अपौरुषेय, प्रवृत्त का अप्रवृत्त, पवित्र का अपवित्र, परिमित का अपरिमित। सभी में केवल आ उपसर्ग जोड़ दिया जा रहा है जिससे उसका विपरीतार्थक शब्द बन जा रहा है। परिपक्व अपरिपक्व, परिहार्य अपरिहार्य, प्रयोग अप्रयोग, पाठ्य अपाठ्य, प्राच्य अपाच्य, प्रिय अप्रिय, पुष्ट का अपुष्ट, पूर्ण का अपूर्ण, पूर्व का अपूर्व, पावन का अपावन, पारदर्शी का अपारदर्शी। तो ये आसान भी है, इसमें आपको बस इतना ध्यान रखना कि या तो अनप्रत्यय सॉरी अनुपसर्ग या आ उपसर्ग जो है किसी एक का प्रयोग होगा। तो इससे शब्द आसानी से बनते हैं और बिल्कुल मिलते जुलते शब्द है, पीछे का पूरा सेम होता है, केवल उपसर्ग लगने के कारण जो है आगे का पहला अक्षर बदल जाता है। धर्म का अधर्म, नश्वर का अनश्वर, न्याय का अन्याय, नीति का अनीत, नैतिक का अनैतिक, निंद का अनिंद्य, निद्रा का निद्रा, नित अनित्य, नश्वर का अनश्वर, निर्वचनीय का अनिर्वचनीय, निर्दिष्ट अनिर्दिष्ट, निर्धारित अनिर्धारित, नैसर्गिक अनैसर्गिक, न्यायपूर्ण का अन्यायपूर्ण। जैसे न्याय का अन्याय होता है, इसलिए यहाँ पूर्ण शब्द उसमें लगा हुआ। पात्र का अप्राप्त अपात्र, पार्थिव का अपार्थिव। पार्थिव का अर्थ क्या होता है? जो पृथ्वी से संबंधित हो उसे पार्थिव कहते हैं, तो अपार्थिव। पेय अपेय, जैसे किसी की मृत्यु हो जाती है तो कहते हैं इनका पार्थिव शब्द जो है पंच पांच पार्थिव शरीर पंच तत्व में विलीन हो गया। तो पार्थिव मतलब जो भू पृथ्वी से संबंधित हो। पूर्णकालिक अपूर्णकालिक, पृथक्करणीय अपृथक्करणीय, प्राकृतिक अप्राकृतिक, प्रत्याशित अप्रत्याशित, प्रशिक्षित का अप्रशिक्षित, प्रशस्त का अप्रशस्त, प्रकृत अप्रकृत, प्रगल्भ का अप्रगल्भ, प्रासंगिक का अप्रासंगिक, प्रतिबद्ध का अप्रतिबद्ध, भद्र का अभद्र, भेद का अभेद, भय का अभय, भुक्त का अभुक्त। फिर और हम देखते हैं कुछ भाव का अभाव, इसमें भी सभी में आ आ उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। और आपको उल्टा लिखना हो तो इसमें से आपको देख ध्यान देना है कि इसमें से इसको, इसका उपसर्ग जो है इसको आपको हटा देना है। अभाव का भाव हो जाएगा, अनलभ का अनभल का भल हो जाएगा, अभाग्य का भाग्य हो जाएगा, अनभिज्ञ का भिज्ञ हो जाएगा, भोज्य का अभोज्य का भोज्य हो जाएगा, अमल का मल हो जाएगा, अमानवीय का मानवीय हो जाएगा, इसी तरह से। तो म्लान का अम्लान, मंगल का अमंगल, महत्वपूर्ण का अमहत्वपूर्ण, मूर्त का अमूर्त, मितव्ययता का अमितव्ययता, यशस, यश का अपयश, यशस्वी का आशस्वी, यथार्थ का अयथार्थ, रूप का अरूप, रुचि का अरुचि, लभ्य का अलभ्य, फिर शुद्ध का अशुद्ध, शिष्ट का अशिष्ट, सख्त का असक्त, शांति का अशांति, सामान्य का असामान्य, सत्य का असत, सत्य का असत्य, सह्य का असह्य, संबंध का असंबंध, सभ्य का असभ्य, साधु का असाधु, साध्य का असाध्य। सभी में आ का ही उपसर्ग का प्रयोग हो रहा है। समय असमय, सामयिक असामयिक, स्थिर अस्थिर, संत असंत, संगत असंगत, सुर का असुर, शीत का अशित। इसी प्रकार लौ, लौ लिखित का अलिखित, जो लिखा हुआ हो जो ना लिखा हुआ हो, लौकिक का अलौकिक, लिप्त मतलब किसी चीज में इन्वॉल्व होना, अलिप्त उसमें इन्वॉल्व ना होना, विज्ञ का अविज्ञ, विज्ञ मतलब ज्ञान, ज्ञान रखने वाला, जानने वाला, व्यर्थ का अव्यर्थ, वृष्टि का अनावृष्टि, वृष्टि मतलब वर्षा होती है, अनावृष्टि मतलब बहुत ही कम वर्षा या बिल्कुल ना के बराबर वर्षा होना, वांछनीय अवांछनीय, वैतनिक अवैतनिक, वैतनिक वह होता है जिसे वेतन प्राप्त होता है और अवैतनिक जिसे वेतन प्राप्त नहीं होता है, व्यवहारिक का अव्यवहारिक, विद्यमान का अविद्यमान, शकुन का अपशकुन, शुभ अशुभ, शिव अशिव, शांत अशांत, श्लील अश्लील, सस्पृश्य अस्पृश्य, संबंध का असंबंध, स्वीकृत का अस्वीकृत, संतुष्ट का असंतुष्ट, स्वास्थ्यकर का अस्वास्थ्यकर, संकोच असंकोच, स्निग्ध का अस्निग्ध, हित का अहित, हिंसा का अहिंसा, क्षय का अक्षय, क्षर अक्षर, क्षम्य का अक्षम्य, ज्ञान का अज्ञान, ज्ञेय का अज्ञेय, ज्ञात का अज्ञात। तो ये तो सारे हो गए जो उपसर्गों के प्रयोग से, अनुपसर्ग और आउपसर्ग के प्रयोग से शब्द का विलोम हो रहे थे। अब हम देखेंगे कि जो लिंग होते हैं, कर्ता संज्ञा सर्वनाम के लिंग के अनुसार जो है उनका कैसे विपरीतार्थक शब्द होना। जैसे नर का नारी, बहुत ही सिंपल है, आप सब जानते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है। नर का नारी, राजा का रानी, जैसे राजा का आप प्रजा भी लिख सकते हैं अगर ऑप्शन में है, लेकिन राजा का रानी भी सही होगा। नाई का नाइन, बावर्ची का बावर्चिन, भील का भीलनी, नौकर का नौकरानी, पगला का पगली, सिंह का सिंघनी, हाथी का हथनी। बस आपको लिंग परिवर्तन करना, बैल का गाय, बाघ का बागिन, बकरा का बकरी, घोड़ा का घोड़ी, कुत्ता का कुत्ती, हिरण का हिरणी, हंस का हंसनी, चीटा का चीटी। फिर जो हमारे रिश्ते होते हैं या जो इसको संबंध होते हैं उनके आधार पे आजा आजी, नाना नानी, दादा दादी, माता पिता, माँ बाप, चाचा चाची, काका काकी, मौसा मौसी, मामा मामी, बेटा बेटी, लड़का लड़की, वर का वधु या कन्या होता है, ससुर का सास, साला का साली, देवर का देवरानी, जेठ का जेठानी। तो इस प्रकार से लिंग परिवर्तन द्वारा भी विलोम शब्दों की रचना होती है। तो ऑप्शन में हमको ध्यान से देखना होता है कि अगर इस तरह के लिंग परिवर्तन वाले भी दिए हैं तो वो भी विपरीतार्थक शब्द सही होंगे। इसके अलावा कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो एक साथ प्रयोग होते हैं और उनका एक सह अस्तित्व होता है हमेशा। इनका प्रयोग हमेशा एक साथ किया जाता है, लेकिन यह एक दूसरे का विरोध प्रकट करने के लिए नहीं होते हैं। बस ये एक साथ बोले जाने से उस शब्द की जो है महत्व बढ़ता है। तो वाक्य में इनका उस तरह से ही प्रयोग किया जाता है, लेकिन अगर देखा जाए तो ये विपरीतार्थक शब्द होते हैं जिसको विपरीतार्थक उनका लिखा जा सकता है। जैसे आना जाना, अगर इसका हम वाक्य प्रयोग करें कि मेरा लखनऊ आना जाना लगा रहता है, यानी आना जाना, आयात निर्यात, अपना पराया, आय व्यय, आगे पीछे, आदि अंत, छोटा बड़ा, अमीर गरीब, धनी निर्धन, नर नारी, राजा रंक, राजा रानी, स्त्री पुरुष, सुख दुख, आशा निराशा, उचित अनुचित, लेन देन, क्रय विक्रय, लाभ हानि, नया पुराना, मान का अपमान, ऊंचा नीचा, ये सब एक साथ युग में ही प्रयोग होते हैं, लेकिन ये विपरीतार्थक शब्द हैं। दिन रात, उठना बैठना, उत्थान का पतन, हर्ष विषाद, संत असंत, हार जीत, जय पराजय, खाद्य अखाद्य, जड़ चेतन, अंदर बाहर, खट्टा मीठा, धर्म अधर्म, गुण दोष, जीना और मरना। तो इस तरह से ये युग में प्रयोग होते हैं, विरोधाभासी शब्द होते हैं, विपरीतार्थक शब्द होते हैं। तो आज हमने उपसर्ग के आधार पर, लिंग के आधार पर और युग में प्रयुक्त शब्दों को के उदाहरण देखें और कैसे उनका प्रयोग होता है। नेक्स्ट सीरीज बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए, मैं अभी बता दे रहा हूँ, क्योंकि आगे की दो सीरीज में मैं RO ARO में जितने भी क्वेश्चन आज तक पूछे गए हैं उनका आपको उनके विकल्प सहित प्रश्न दिखाकर उनका हल करूंगा और उनकी पूरी व्याख्या भी बताऊंगा कि कौन सा सही है या कौन सा ज़्यादा प्रिफर्ड है तो क्यों है। तो उसको देखना मत भूलिएगा। कल संभवतः वो मैं शाम को अपलोड कर दूंगा। और उसके बाद जो नेक्स्ट और चौथी सीरीज होगी विलोम शब्द की, उसमें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की जितनी भी परीक्षाएं होती हैं, चाहे वो आर आई हो, लोअर PCS हो, अपर PCS हो, प्री मेंस, उसमें जितने भी आज तक प्रश्न आए हैं उसको उसमें लूँगा मैं जो है। तो आगे की दो सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान रखिएगा, मिस मत करिएगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। और ये 25वीं वीडियो है हिंदी व्याकरण सीरीज में, तो आपने जो वीडियो नहीं देखे उसका लिंक नीचे दिया जा रहा है, उसको अवश्य देखें। धन्यवाद।